नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Filmyvani पर। दोस्तों, साल 2019 में एक फिल्म आई थी सेक्शन 375, जहां पर अक्षय खन्ना, ऋचा चड्ढा, मीरा चोपड़ा और नीरज भट्ट लीड रोल में नजर आए थे। फिल्म की टैगलाइन थी मर्जी या जबरदस्ती। ये फिल्म चार दीवारी के बंद एक ऐसे सब्जेक्ट पर डील करती है जो आज की तारीख में काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। दो लोगों के बीच सेक्सुअल संबंध मर्जी से बने या जबरदस्ती से, इसे बता पाना किसी तीसरे पर्सन के लिए आसान नहीं रहता, जिसके चलते झूठे फॉल्स रेप केसेस की संख्या काफी बढ़ रही है। अजय बहल के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म मशहूर एक्टर Shiney Ahuja के केस पर बेस्ड थी, जिसकी कहानी लिखी थी Shiney Ahuja के दोस्त मनीष गुप्ता ने। मनीष गुप्ता ने इस केस की हर छोटी बड़ी जानकारी को लेते हुए सेक्शन 375 की कहानी लिखी थी। दोस्तों, फिल्म की एंडिंग अपने साथ गहरे सवाल छोड़कर जाती है कि कैसे इस तरह के केस किसी शख्स की पूरी जिंदगी बर्बाद करने के लिए काफी है। साल 2005 ये वो समय था जब Shiney Ahuja किसी फिल्म में पहली बार नजर आए। ये फिल्म थी सुधीर मिश्रा के डायरेक्शन में बनी हजारों ख्वाहिशें ऐसी, जिसके लिए Shiney Ahuja को फिल्मफेयर के बेस्ट डेब्यूटेंट का अवार्ड मिला। इसके बाद ये करम, गैंगस्टर, वो लम्हे, लाइफ इन अ मेट्रो, खोया खोया चांद और भूल भुलैया जैसी फिल्मों में नजर आए और मानो इन फिल्मों से Shiney Ahuja ने साइन करना शुरू कर दिया हो। Shiney Ahuja की चमकती आंखें, गोरा रंग, कॉन्फिडेंस से भरा स्क्रीन प्रेजेंस और शानदार बॉडी लैंग्वेज, ये सब काफ़ी था कि मेकर्स इन पर आसानी से भरोसा कर सके। और कैरियर की शुरुआत में ही सुधीर मिश्रा, अनुराग बासु, मोहित सूरी और प्रियदर्शन जैसे नामी डायरेक्टर्स ने ये परख कर लिया था कि Shiney Ahuja एक लंबी रेस का घोड़ा है। फिर आती है जून 2009, सेक्शन 376 के तहत इन पर रेप का केस लगा और कैरियर हमेशा के लिए खत्म। जानते हैं डिटेल में तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, Shiney Ahuja का जन्म 15 मई साल 1973 को नई दिल्ली में हुआ। इनका होम टाउन उत्तराखंड में है। ये एक पंजाबी फैमिली में जन्मे। इनके पिता का नाम है सूरज प्रकाश आहूजा, जो कि इंडियन आर्मी में थे, और इनकी माता का नाम है सीमा आहूजा। ये एक हाउसवाइफ रही। चूंकि पिता डिफेंस में थे इसलिए इनकी स्कूलिंग देश के अलग-अलग हिस्सों से हुई। इनकी शुरुआती schooling Saint Xavier school Ranchi से हुई और इसके बाद इन्होंने army public school New Delhi भी ज्वाइन किया। स्कूल के दौरान ये फुटबॉल, वॉलीबॉल और क्रिकेट में खूब इंटरेस्ट रखते। इवन इन्हें बेस्ट स्पोर्ट बॉय का भी टैग मिला और ये अपने स्कूल की स्पोर्ट टीम का कैप्टन हुआ करते थे। आगे चलकर इन्होंने दिल्ली के हंसराज कॉलेज से अपना ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लिया। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट इनमें शुरू से ही थी, जिसके चलते इसी दौरान इन्होंने टैग नाम का एक थिएटर ग्रुप भी ज्वाइन किया, जहां पर इनकी मुलाकात हुई बैरी जॉन से और बहुत ही जल्द इन्होंने बैरी जॉन के एक्टिंग स्कूल को भी ज्वाइन कर लिया। इसके बाद Shiney Ahuja को पेप्सी का ऐड मिला, जिसके चलते Shiney Ahuja को अच्छा खासा रिकॉग्निशन मिला। इसी के बाद टॉप की एड एजेंसीज ने इनसे संपर्क किया और एक साल के भीतर ये लगभग 40 से अधिक एड फिल्मों में काम किया। इसमें कैडबरी और सिटी बैंक जैसे बड़े ब्रांड भी शामिल थे। इसी दौरान इन्हें प्यार हो गया नाम के म्यूजिक वीडियो में भी काम करने का मौका मिला। शाइनी के चेहरे में एक अलग तरह का स्पार्क था, जिसके चलते जो भी इनको देखता इनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाता।
डायरेक्टर सुधीर मिश्रा उन दिनों एक फिल्म बना रहे थे हजारों ख्वाहिशें ऐसी। इस फिल्म के लिए ऑडिशन चल रहा था। इसी दौरान उन्होंने Shiney Ahuja के पेप्सी वाले ऐड को देखा और उससे इम्प्रेस होकर के के मेनन वाले रोल के लिए Shiney Ahuja को बुलाया गया। Shiney Ahuja ने के के मेनन और विक्रम मल्होत्रा दोनों रोल के लिए ऑडिशन दिया और लगभग 200 लोगों को बीट करते हुए Shiney Ahuja सेलेक्ट हो गए। यही Shiney Ahuja के डेब्यू फिल्म थी जिसका नाम मोटे अक्षरों में पढ़े तो था हजारों ख्वाहिशें ऐसी। ये फिल्म ह्यूज क्रिटिकली अक्लेम और कमर्शियली सक्सेसफुल रही, जिसने इंडस्ट्री में एक प्रॉमिसिंग एक्टर लॉन्च किया। सफ़ेद गोरे रंग का ये नया एक्टर चमकीली आंखें लिए, जिसकी एक्टिंग में वाकई दम था। पहली फिल्म के लिए Shiney Ahuja को बेस्ट डेब्यूटेंट का अवार्ड मिला। इसके बाद ये करम, सिन और कल येस्टरडे और टुमारो जैसी फिल्मों में नजर आए। 2006 की गैंगस्टर इनके करियर की अनदर हाईलाइटेड फिल्म थी, या यूँ कहें कि सबसे कमाल की फिल्म थी। कंगना रनावत और इमरान हाशमी जैसे एक्टर्स के बीच Shiney Ahuja सबसे ज़्यादा इंप्रेस कर गए और कई जगह पर इन्होंने इमरान हाशमी को ओवरशैडो किया। ये भट्ट कैंप के साथ इनकी पहली फिल्म थी और भट्ट कैंप इनकी परफॉर्मेंस से इतना ज़्यादा खुश हुआ कि ये उनके कैंप का पूरी तरह से हिस्सा बन गए। भट्ट कैंप ने Shiney Ahuja को इसके बाद कई और फिल्मों में साइन किया, जिसमें कुछ बनी और कुछ बन नहीं पाई। बहरहाल गैंगस्टर फिल्म रिलीज हुई और कमर्शियली सक्सेसफुल रही। इवन स्टारडस्ट वालों ने Shiney Ahuja को सुपरस्टार ऑफ टुमारो का अवार्ड दिया। दोस्तों या अली वाला गाना इन्हीं के ऊपर फिल्माया गया और वो सीन जहां पर गुलशन ग्रोवर Shiney Ahuja को मारते हैं वो सीन काफ़ी तगड़ा बन पड़ा था। अगली भट्ट कैंप के साथ इनकी फिल्म थी वो लम्हे। ये परवीन बॉबी की लाइफ पर बेस्ड फिल्म थी और रिपोर्ट्स की माने तो Shiney Ahuja का जो कैरेक्टर था वो महेश भट्ट से इंस्पायर्ड था। फिल्म के गानों ने उस समय धूम मचा के रखी थी। इवन वो जो गाना है तू जो नहीं तो कुछ भी नहीं, आज भी मेरा one of the favourite song है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तो अच्छा बिजनेस निकाल नहीं पाई, लेकिन इतना ज़रूर था कि म्यूजिक राइट्स, सैटेलाइट्स और डीवीडी से इस फिल्म ने अच्छा खासा मार्जिन कमाया था। वक्त के साथ इस फिल्म को कल्ट स्टेटस मिला। धीरे धीरे Shiney Ahuja इंडस्ट्री में अपनी पकड़ मजबूत करते जा रहे थे। इसके बाद ये लाइफ इन अ मेट्रो नाम की फिल्म में नजर आए। यहाँ पर दर्जनों की स्टार कास्ट थी। इसके बावजूद Shiney Ahuja बहुत अच्छे से उभर कर आए। Shiney Ahuja की परफॉर्मेंस को क्रिटिक्स ने अप्रेस किया। फिल्म कमर्शियली सक्सेसफुल और ह्यूज क्रिटिकली अक्लेम रही। Shiney Ahuja धीरे धीरे कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ते जा रहे थे। इसके बाद ये भूल भुलैया में अक्षय कुमार के साथ नजर आए। शायद ये इनकी प्रॉपर मास मसाला और ए लिस्ट एक्टर के साथ पहली फिल्म थी। फिल्म में ये सेकंड लीड रोल में थे और ये फिल्म भी कमर्शियली सक्सेसफुल रही। इस फिल्म के आज भी कई सीन आइकॉनिक है जिन पर लगातार मीम्स बनते हैं। इसके बाद ये खोया खोया चांद और हाईजैक जैसी फिल्मों में नजर आए और कुछ फिल्मों की शूटिंग के बीच में ही इन पर आरोप लगा रेप का। जून 2009 में इनकी मेड ने इन पर रेप के चार्जेस लगाए और मानो यहीं से Shiney Ahuja का उठता हुआ कैरियर अर्थ से फर्श पर आ गया। इसके बाद Shiney Ahuja को अरेस्ट कर लिया गया।
धारा 376 के तहत इन पर रेप और 306 के तहत थ्रेट टू किल के चार्जेस लगे। Shiney Ahuja लगातार इस बात से डिनाई करते रहे। इवन ट्रायल के दौरान मेड ने अपना बयान बदलते हुए Shiney Ahuja को बेगुनाह भी बताया था, मगर कोर्ट का ये मानना था कि मेड ने प्रेशर के चलते अपना बयान बदला है। इसके बाद Shiney Ahuja को सात साल की सजा सुनाई गई। Shiney Ahuja का कहना था कि इन दोनों के बीच जो कुछ भी हुआ वो मर्जी से हुआ। चूंकि मेड ने भी अपना बयान बदला था, इसी के बिहाफ पर Shiney Ahuja को दो हज़ार ग्यारह में बेल दे दी गई। इस दौरान इनकी पत्नी ने इनका साथ कभी भी नहीं छोड़ा। बेल से बाहर आते ही Shiney Ahuja को लगा कि वे अपने कैरियर को सुधार लेंगे, लेकिन जब वे वापस आए तो इंडस्ट्री पूरी तरह से मुंह मोड़ चुकी थी। Shiney Ahuja को किसी ने काम नहीं दिया। 2012 में घोस्ट नाम की फिल्म में नजर आए। 2015 में ये welcome back में एक ऐसे रोल में नजर आए जहां पर देखकर खासकर बुरा लगा कि ये एक्टर इस तरह के रोल में नजर आ रहा है। इस तरह एक उभरते हुए सितारे का कैरियर हमेशा के लिए खत्म हो गया। ये मर्जी थी या जबरदस्ती, ये साफ तौर पर तो कुछ कह नहीं सकते, मगर हाँ एक बात जो तय है, Shiney Ahuja को इसका हर्जाना ताउम्र भरना पड़ेगा। वैसे आपको बता दूं, Shiney Ahuja के इसी केस पर मोटोरोला ने एक ऐड बनाया जहां पर उन्होंने अपने ऐड में Shiney Ahuja और मेड को बहुत गलत तरीके से पोर्ट्रे किया। इसके बाद Shiney Ahuja ने मोटोरोला कंपनी पर केस कर दिया और शाइनी जीत भी गए थे। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो इनकी वाइफ का नाम है अनुपम पांडे। इनसे इनकी शादी साल उन्नीस सौ सत्तानवे में ही हो गई थी और इस शादी से इनको एक बेटी है अर्सिया। तो दोस्तों ये थी Shiney Ahuja की कहानी। आगे ये कमबैक कर पाएंगे या नहीं इस पर हम कुछ कह नहीं सकते वैसे, लेकिन आपको क्या लगता है कि Shiney Ahuja की जगह अगर कोई बड़ा एक्टर होता तो उसको इंडस्ट्री सपोर्ट करती है नहीं? आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। साथ ही साथ Shiney Ahuja को लेकर आपके क्या थॉट्स हैं वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।